बहुत काम के है ये 20 कोकिंग टिप सबसे पहले कपड़े में से चाय के दाग हटाने के लिए उसमें बेकिंग सोधा और पानी का पेस्ट बना कर लगाए कुछ समय बाद इसे स्क्रब करे और धोले बुनेव ये मुमफली के दाने को 3-4 मिनिट के लिए ठंडा होने दे जब वे थोड़े गर्म हो तभी उन्हें लगड के छिलके हटा दे आसानी से छिलका हट जाएगा सबजी के लिए ग्रेवी बनाने के लिए अगर टमाटर ना हो तो आप टॉमेटो कैचप का उपियोग करके भी ग्रेवी बना सकते हैं रात को सोने से पहले गुड के साथ दूद पीने से पाचन तंत्र मजबूत होता है निक्स्ट है टमाटर का छिलका आसानी से उतारने के लिए टमाटर पर हलका तेल लगा कर उसे सैक ले टमाटर के छिलके आसानी से उतर जाएंगे निक्स्ट है चीर दर्द होने पर लॉंग को भून ले अब भूनी हुई लॉंग को सुंगने से सीर के दर्द तुरंद बंध हो जाता है निक्स्ट है मुह से प्याज और लैसुन की बदबू दूर करने के लिए क्रीन टी पीना सबसे अच्छा उपाय है निक्स्ट है तुचा के जलने के तुरंद बाद उस पर ठंडा पानी डाले उसके बाद उस पर ट्विट पेस्ट लगाने से जलन कम होती है और फफोले नहीं पड़ते हैं नेक्स्ट है यदि कभी घर पर बेशन की लड़ू बना रहे हो तो उसमें थोड़ा सामोंग की डाल का आटा भी मिला दे इससे लड़ू का स्वात अधिक ज़्यादा अच्छा और खुपसूरत हो जाएगा नेक्स्ट है बाजरा केलसियम से भरपूर होता है रोजाना बाजरे की सेवन करने से जोड़ू की समस्या में लाब मिलती है नेक्स्ट है निम्बू के रस को नीचोड़ कर स्प्रे बोटल में भर कर घर की छत और दिवारों पर छिड़कने से मकडी दोबारा जाल नहीं बन नेक्स्ट है आइस ट्यूग गर्म पानी में जमाए इससे ये जल्दी बनती है और ये दिखने में भी बहुत पारदर्शी होती है नेक्स्ट है सुझी को कीड़ों से बचाने के लिए इसमें सुखी हुई पुदिने की पत्तिया रख सकते हैं पुदिना की खुद्बू से सुझी में कीड़े नहीं लगते हैं नेक्स्ट है खाना बनाते समय यदि बरतन जल गया हो तो उसे साफ करने के लिए उसमें चाइट पत्ती और आधा का पानी डालका छोड़ दे एक घंटे बाद लिक्विट से साफ करे बरतन चमक उठेगा नेक्स्ट है पानी में नमक मि चोड़े दूर होता हैं नेक्स्ट है मिठे भजी बनाते समय यदी आप आठे में पानी के जगा दूद का उप्योग करेंगे तो यहां और भी ज्यादा स्वाधिस्ट बनेंगे नेक्स्ट है रोटी बनाते समय पहली रोटी को हमेशा मोड कर रखे बहुत ही शूप होता है नेक्स्ट है कचूर्या सॉफ्ट और टेस्टी बनाना है चाहते हैं तो मैदे में थोड़ा सा दही डाल कर गुंथे डाल में चौक लगाते समय तेल में जरा सी हल्दी मिला दे तेल के छीटे बाहर नहीं आएंगे नेक्स्ट है बिरियानी और पुलाओ को सजाने के लिए प्याच को भूंते समय उसमें एक चुटकी चीनी डाले ताकि वे जल्दी भूरे हो जाए इस तरह से दादिया और नानी के कुछ बताएवे टिप्स और ट्रिक्स है धन्यवाद